नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। दिल्ली शराब नीति मामले में मुख्यमंत्री Arvind kejriwal को आखिरकार supreme court से जमानत मिल गई है। जी हां, जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस भुइया दोनों ने अलग-अलग फैसले लिखे, लेकिन दोनों ने ही केजरीवाल को जमानत दे दी। हालांकि बेल पर दोनों जजों ने सहमति जताई, लेकिन CBI की गिरफ्तारी पर दोनों जजों की राय अलग-अलग रही। जस्टिस सूर्यकांत ने केजरीवाल की CBI गिरफ्तारी को वैध ठहराया, जबकि जस्टिस भुइया ने गिरफ्तारी के समय पर सवाल उठाए। वहीं इन सब दलीलों के बाद केजरीवाल को जमानत मिल गई है, लेकिन ये जमानत कुछ शर्तों पर मिली है। जी हां, supreme court ने केजरीवाल को 10 लाख के बॉन्ड पर जमानत दे दी है, लेकिन कुछ कार्यों को करने पर प्रतिबंध लगाया है। क्या है वो शर्तें, आइए आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal को supreme court से बड़ी राहत मिली है। कथित शराब घोटाले में केजरीवाल को CBI के केस में भी supreme court ने जमानत दे दी है। बता दें, उन्हें ED के मामले में पहले ही जमानत मिल गई थी। अब supreme court से उन्हें CBI के मामले में भी जमानत मिल गई है। इससे अब उनके जेल से बाहर आने का रास्ता साफ हो गया है। हालांकि जमानत देते हुए supreme court ने कुछ शर्तें भी लगाई हैं। जमानत के लिए उन पर वही शर्तें लागू होंगी जो ED के मामले में जमानत देते हुए लगाई गई थी, जैसे Arvind kejriwal ना तो मुख्यमंत्री कार्यालय और ना ही सचिवालय जा सकेंगे। किसी भी सरकारी फाइल पर तब तक दस्तखत नहीं करेंगे जब तक ऐसा करना जरूरी ना हो। अपने ट्रायल को लेकर कोई सार्वजनिक बयान या टिप्पणी नहीं करेंगे। किसी भी गवाह से किसी तरह की बातचीत नहीं करेंगे। इस केस से जुड़ी किसी भी आधिकारिक फाइल तक पहुंच नहीं रखेंगे। जरूरत पड़ने पर ट्रायल कोर्ट में पेश होंगे और जांच में सहयोग करेंगे। केजरीवाल को जमानत तो मिल गई है, लेकिन अभी supreme court से जमानत मिलने के बाद उन्हें जेल से बाहर आने के लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। दरअसल supreme court का लिखित ऑर्डर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में भेजा जाएगा। यहां बेल बॉन्ड भरना होगा। इसके बाद Rouse Avenue court release order तैयार करके तिहाड़ प्रशासन को भेजेगी, जहां रिलीज ऑर्डर मिलने के बाद ही केजरीवाल जेल से बाहर आ सकेंगे। जाहिर है, दिल्ली कथित शराब घोटाले में Arvind kejriwal को 21 मार्च को ED ने गिरफ्तार किया था। लोकसभा चुनाव के कारण 10 मई को उन्हें supreme court ने जमानत दे दी थी। इसके बाद 2 जून को केजरीवाल ने सरेंडर कर दिया था। इस मामले पर ED और CBI दोनों ही जांच कर रही हैं। ED के मामले में supreme court से केजरीवाल को 12 जुलाई को जमानत मिल गई थी, लेकिन CBI का मामला चल रहा था, जिसमें अब उन्हें कोर्ट से जमानत मिल गई है। कहा जा रहा है कि शाम 5 बजे तक वो जेल से भी बाहर आ जाएंगे। फिलहाल हमारी इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.